अब चलो दलहनी फसल में हमरे मन देखब मूंग के। इकर उन्नत प्रभेद। इकर उन्नत प्रभेद है पूसा विशाल खरीफ लगिन, एस एम एल छः आठ आठ गर्मा लगिन। बुआई कर दूरी रहे चाहिए, बुआई कर दूरी रहे चाहिए तीस से दस सेंटीमीटर। तैयार होए जायला ई साठ से पैंसठ दिन में। और इकर से उपज भेटायल और इकर से औसत उपज भेटायल बारह से पंद्रह क्विंटल प्रति हेक्टर। इकर में विशेष गुण आहे रोग अवरोधी, गरम कला में बुने के लगिन बेसोइल। इकर लगिन खेत कर तैयारी। इकर लगिन खेत कर तैयारी कैसे करल जाए। खेत के देसी हर से दो तीन धाव बेस नियर जोत के पाटा चलाए देख चाहिए। जोतेक बेरा गोबर कर सड़ल खाद के पाँच टन प्रति हेक्टर कर दर से खेत में बेस नियर मिसाए देख चाहिए। मूंग ऊंच भूमि में लगाए वाला फसिला है, सेहेले ध्यान रखे चाहिए कि खेत में पानी कर जमाव नहीं होए चाहिए। बुने कर बेरा कौन है? इके बुने कर बढ़िया बेरा है जून कर दोसर हफ्ता से जुलाई कर दोसर हफ्ता। मूंग गरम कलाव में लगाए फसिला है। इकर ले बुने कर बेस बेरा फरवरी कर मध्य से मार्च कर मध्य तक रहेल। बिहिन कर दर का रहे चाहिए? बिहिन दर 30 किलोग्राम प्रति हेक्टर रहे चाहिए। उर्वरक इकर में 25 अनुपात 50 अनुपात 25 अनुपात 20 किलोग्राम एनपीएस प्रति हेक्टर होयल। इकर में औरो उर्वरक मनक प्रयोग होयल, जैसे पहिल है यूरिया, इकर मात्रा का रहे चाहिए 10 किलोग्राम प्रति हेक्टर। दोसर है डीएपी, इकर मात्रा रहे चाहिए 80 किलोग्राम प्रति हेक्टर। तीसर है म्यूरेट ऑफ पोटास, इकर मात्रा रहे चाहिए 40 किलोग्राम प्रति हेक्टर। इकरो में जीवाणु खाद कर प्रयोग होयल। बुने कर पहले बिहिन के राइजोबियम कल्चर से दवाई करे बेस रहेल। इकर निकाई गुड़ाई, इकर में दो धाव निकाई गुड़ाई कर जरूरत होयल। पहिल धाव बुने कर 15 से 20 दिनक भीतरे और दोसर धाव बुने कर 35 दिनक भीतरे। इकर में दो धाव निकाई गुड़ाई कर जरूरत होयल। पहिल धाव बुने कर 15 से 20 दिनक भीतरे और दोसर धाव बुने कर 35 दिनक बादे करें। पौधा कर संरक्षण, तो किसान भाई जैसन रोरे उरीद कर संरक्षण कर ली पिलुआ मन से बीमारी मन से, बस उसने संरक्षण मूंगो कर करेल।
अब कटनी, दौरी और दाना कर भंडारण। मूंग कर फर एके धाव में पाइक के नी तैयार होयल। तो भाई जे फर पाकल है से के रौद में बेस से सुखाए के समाट से बेस से ढेढ़ाए देख चाहिए। तले जैसे जैसे सूखते जाए तैसे तैसे यह प्रक्रिया के करे चाहिए। इकर से दाना छिनई जाए। मूंग कर दाना के रौद में सुखाए देवें और भंडारण कर लेवें।